जय हिंद। आज का जो अपना टॉपिक है वो है catheter का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का टॉपिक। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट। आज का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है catheter का। तो catheter की क्या साइज रहती है, किस कंडीशन में कौन सा catheter यूज लेते हैं, मेल में कौन सा यूज लेते हैं, फीमेल में कौन सा यूज लेते हैं, क्या fixation प्रोसेस क्या है, कितना इंसर्ट करते हैं, सारा कुछ आज के लेक्चर में सारा कुछ डाउट, जितने भी जितने भी catheter रिलेटेड डाउट है ना, वो आज के लेक्चर देखने के बाद सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कंटिन्यू लेक्चर को जरूर देखें। तो फर्स्ट अपन अपन catheter की डेफिनेशन देखते हैं, यानी परिभाषा क्या है catheter, किस किस चीज़ को catheter कहते हैं। तो a tube that insert into your bladder allowing allowing your drain urine drain, यानी एक ऐसा मतलब ट्यूब है जो अलाउ करता है, जो जो अलाउ करता है कि अपने जो यूरिन है ना, है ना, उसको ड्रेन करना, उसकी निकासी करना। तो ये बीच का एक कनेक्शन होता है, ये ये एक ट्यूब डाली जाती है जिसके माध्यम से यूरिन है ना, ब्लैडर से यूरिन को आ, मतलब ड्रेन किया जाता है, ठीक है। सेकंड जो देखते हैं वो है freely and urinary catheter is a hollow partial flexible tube. एक होलो है यानी खाली है और फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल होती है, लचीली ट्यूब होती है that collect urine from the bladder and lead drainage to bag, यानी जो यूरिन से जो मतलब ब्लैडर से जो यूरिन है ना उसको कलेक्ट करना और उसको बैग के अंदर ड्रेन करना। तो ये एक ऐसी होलो एक फ्लेक्स होलो और फ्लेक्सिबल ट्यूब होती है जिसके सहारा सहारे अपन यूरिन का जो यूरिन का जो कलेक्शन है ना ब्लैडर के ब्लैडर से वो कलेक्शन करके और ड्रेन करते हैं किसमें, बैग में, uro bag में। तो ये बीच की जो बीच की जो मतलब पाइप plastic की होती है ना फ्लेक्सिबल ट्यूब, उसको अपन catheter बोलते हैं। अब बात करते हैं इमेज की, तो ये इमेज है, ठीक है। एक वे हो गया, सेकंड वे हो गया, ये बलून है जिसको अपन जो है ना इंजेक्शन से है ना, सीरिंज से, सॉरी सीरिंज से अपन उसको वाटर पुश करते हैं, फिर ये आगे से बलून फूल जाता है। इस कंडीशन फिर catheter का fixation हो जाता है, टाइट हो जाता है ना। तो ये है catheter की इमेज, ठीक है। अब बात करते हैं catheter बना किससे होता है। अपन ने देखा है catheter है, लेकिन बना किससे होता है, किस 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 के साथ बना होता है। तो फर्स्ट अपन मेड it, ये बना होता है rubber का, plastic का और silicon का। ये तीन तीन जो कंटेंट है उनसे मिला होता है। एक तो rubber का, ठीक है, एक plastic का, एक silicon का, ठीक है। Catheter जो बना होता है ना वो rubber का, plastic का और silicon. अगर ऑप्शन में अगर ऑप्शन एग्जाम में ऑप्शन क्वेश्चन पूछ लिया जाए rubber catheter is made it, है ना, तो rubber, plastic और silicon अगर इनमें से कोई भी ऑप्शन है तो अपन वो ही सही करेंगे, ठीक है। ये देखो ये इमेज में ये सिरिंज ले रखी है, ये catheter है, है ना। तो इस प्रकार इसको प्रोसीजर में Catheterization करते हैं ना, उस टाइम सीरीज का यूज लेते हैं, catheter इंसर्ट करके फिर उसको वाटर थोड़ा सा पुश करते हैं, डिस्टिल वाटर, ताकि वो आगे से बलून फूल जाए और इसका fixation हो जाए, ठीक है।
अब यूजेज क्या है, catheter क्यों यूज लेते हैं? ऐसे तो है नहीं कि डॉक्टर भाई बिना वजह अपन यूज ले लेते हैं, नहीं, catheter का बेसिक यूज रहते हैं। यूजेज क्या है, तो उपयोग क्या है, तो फर्स्ट है जो है empty bladder, यानी ब्लैडर को खाली करने के लिए, ठीक है, ब्लैडर को खाली करने के लिए। सेकंड है प्रोवाइड कंफर्ट, कंफर्ट देने के लिए। अब मान लो किसी को पैसा यूरिन पास आउट करने में दिक्कत हो रही है, है ना, तो उस कंडीशन में यूरिन को, ब्लैडर को खाली करने के लिए या, या उसको प्रोवाइड कंफर्ट, कंफर्ट प्रदान करने के लिए। Therapeutic पर्पज, ट्रीटमेंट संबंधी या डायग्नोस्टिक पर्पज, डायग्नोसिस के लिए अपन इन सब यूजेज के लिए अपन catheter का यूज करते हैं। अब बात करते हैं catheter की साइज क्या है। तो बात करते हैं catheter साइज की, तो 10 से 20 फ्रेंच होता है ना, एफ आर का मतलब होता है फ्रेंच, ठीक है, 1 फ्रेंच बराबर जीरो पॉइंट तैंतीस एम एम, ठीक है, ठीक है, तो इस प्रकार होता है। तो 10 से 20, 10 से 20 फ्रेंच है ना, 10 टू 12 फ्रेंच होता है इन child, बच्चों के अंदर। 12 टू 14 जो फ्रेंच होता है ना वो फीमेल के अंदर यूज लेते हैं, ठीक है। 16 टू 18 जो फ्रेंच है ना वो होते हैं मेल में यूज लेते हैं। 18 टू 20 है ना in case of hematuria, hematuria का मतलब होता है यूरिन के, यूरिन के अंदर अगर ब्लड आ रहा है म्यूकस के अंदर या यूरिन के अंदर, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, हीमेचूरिया। तो इन इस केसेस में अपन क्या है कि 18 से 20 जो फ्रेंच नंबर का कैनुला वो ये होता है ना catheter, वो यूज लेते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं टाइप ऑफ catheter, मतलब catheter के टाइप क्या क्या है, ठीक है। तो टाइप ऑफ catheter की बात करें तो फर्स्ट अपन है वो है foley catheter, ठीक है। foley catheter जो होते हैं ना उसकी, उसका यूज क्या है, तो most common use in clinical practice, जितनी भी जो क्लिनिकल प्रैक्टिस होती है ना, क्लिनिकल प्रैक्टिस है ना, तो उस कंडीशन में जो क्लिनिकल प्रैक्टिस में यूज लेते हैं वो होता है foley catheter, ठीक है। तो जिस प्रकार ये है एक, ये, ये एक, एक lumen ये रहा, एक lumen ये रहा और ये, ये मतलब ट्यूब रही, ठीक। तो ये होता है foley catheter जो इमेज में दिखा रखा है, ठीक है। अब बात करते हैं foley catheter के अंदर आता है वन वे catheter, जिसके अंदर देखो one way Foley catheter use in short time made by rubber, यानी rubber silicon plastic मैंने तीनों को बताया कि इन चीज, इन तीन चीजों से बना होता है, ठीक है। और जो वन वे catheter होता है ना वो मतलब वन वे जो catheter होता है ना जिसके अंदर सिंगल lumen होती है वो, वो मतलब होता है शॉर्ट टाइम के लिए, ठीक है। जैसे देखो जैसे ये दिखा रखा है, ठीक है, ये दिखा रखा है, ठीक है। तो इस प्रकार जो वन वे catheter होते हैं जैसे इमेज में, जैसे इस इमेज में दिखा रखा है, ठीक है। टू वे है, फिर वन थ्री वे है, पीडियाट्रिक है, मेल है शायद, female है, female है, पीडियाट्रिक बच्चों के लिए टू वे थ्री वे, इस प्रकार अलग अलग वे होते हैं। इसमें थ्री वे में जैसे first lumen, second lumen, third lumen, इसमें सेकंड फर्स्ट सेकंड, इसमें भी फर्स्ट सेकंड, इसमें फर्स्ट सेकंड और ये है, ठीक है।
इस प्रकार। अब बात करते हैं टू वे लेम, टू वे जो फोली catheter होता है ना, उसकी बात करते हैं। तो use in seven to twenty one days, ये जो वन वे होता है ना, इसको अपन यूज क्या लेते हैं, शॉर्ट टाइम के लिए, थोड़े समय के लिए यूज लेते हैं one way catheter Foley catheter को। और जो टू वे catheter होता है ना, इसका यूज होता है सेवन टू ट्वेंटी वन, यानी वन वीक से थ्री वीक तक अपन यूज लेते हैं, यानी सात से इक्कीस दिन तक यूज लेते हैं। और मोस्ट कॉमनली बात करते हैं बना किससे होता है, ये rubber और silicon का बना होता है। जो शॉर्ट शॉर्ट टाइम वाला होता है ना, ये होता है rubber का, और rubber या silicon का, ये जो टू वे catheter होता है वो rubber और silicon का बना होता है। यूज आफ्टर सर्जरी, जो पोस्ट ऑपरेट होते हैं ना, आफ्टर सर्जरी, यानी सर्जरी के बाद ये कंडीशन, जैसे मान लो पेशेंट को मूवमेंट करने के लिए अलाउ नहीं करते तो उस कंडीशन में क्या catheter लगाते हैं उसमें, तो वो catheter किस प्रकार का होता है, वो होता है वो होता है two way catheter, two way Foley catheter. इसका यूज कितने दिनों तक यूज लेते हैं, seven to twenty one days, यानी वन वीक से थ्री वीक तक अपन यूज ले सकते हैं। और आफ्टर सर्जरी मोस्ट कॉमनली बात करें तो ये silicon catheter होता है, use as a more than twenty one days. अगर silicon का catheter बना होता है silicon का, तो इसको अपन ट्वेंटी वन डेज से भी आगे भी यूज कर सकते हैं, मोर मोर देन ट्वेंटी वन यानी इक्कीस दिन से ज़्यादा भी यूज कर सकते हैं silicon catheter का, ठीक है। अब बात करते हैं lumen की। तो थ्री वे जो फोली catheter होता है ना, इसके अंदर it is three lumen catheter, तीन lumen होते हैं। कौन कौन से होते हैं, तो lumen फर्स्ट की बात करें तो फॉर यूरिन पास आउट, जो फर्स्ट जैसे मान लो मान लो ये है catheter, ठीक है, ठीक है। अब इसमें एक lumen ये रहा, एक जैसे ये रहा, ये एक ये रहा, तो फर्स्ट जो lumen है ना वो होता है यूरिन पास आउट के लिए। सेकंड जो lumen है वो है वाटर इंस्टिल, डिस्टिल वाटर, जो अपन डिस्टिल वाटर इंस्टिल करते हैं ताकि वो बलून आगे से खुल जाए ना। थर्ड जो होता है वो मेडिकेटेड, कोई मान लो मेडिकेशन देना है ना, मेडिकेशन इंस्टर्ट करना है, तो उसके लिए जो थर्ड थर्ड थ्री lumen है ना उसका यूज करते हैं, या इरिगेशन के लिए। तो lumen फर्स्ट की बात करें तो यूरिन पास आउट के लिए होता है। Lumen सेकंड की बात करें तो डिस्टिल वाटर है ना, बलून को फुलाने के लिए और बलून को टाइट मतलब catheter को फिक्स करने के लिए, ठीक है, डिस्टिल वाटर का यूज लेते हैं, तो वो सेकंड lumen का यूज होता है। थर्ड lumen की बात करें तो इसके अंदर यूज लेते हैं यूरिनरी इरिगेशन, इरिगेशन का मतलब यूरिनरी जो होता है ना इरिगेशन, साफ सफाई, या फिर मेडिकेटेड, तो कोई मेडिकेशन है ना वो इंसर्ट करने के लिए थ्री वे lumen का यूज लेते हैं, इसीलिए तीन lumen होते हैं। अब बात करते हैं सेकंड नंबर जो catheter है वो, उसका नाम है condom catheter. तो condom catheter का मतलब होता है इंडिकेशन इन फर्स्ट तो होता है child for urine sample, urine का सैंपल ले रहे हैं बच्चे के अंदर, child के अंदर, तो इसके लिए फर्स्ट यूज तो ये है condom catheter का। और सेकंड जो ओल्ड एज वाले पेशेंट है, बूढ़े लोग हैं, उसमें मसल्स वीकनेस यानी उनकी मसल कॉन्ट्रेक्शन नहीं कर पाती। बेसिकली अगर बात करें अपन रीनल सिस्टम की तो दो मसल काम करती है, एक होती है डेट्रूजर, डेट्रूजर, एक होता है ट्राइगोन, यानी इन्हीं का कॉन्ट्रेक्शन और इन्हीं का रिलैक्सेशन ही यूरिन पास आउट कर पाता है, है ना, मिक्चुरेशन की प्रोसेस हो पाती है। तो एक होता है डेट्रूजर मसल्स और एक होता है ट्राइगोन मसल्स, है ना। इसी की वजह से यूरिन का फॉर्मेशन होता है और यूरिन का पास आउट हो जाता है, ठीक है। इनमें थोड़ी सी दिक्कत होती है तो दो कंडीशन क्रिएट होती है ना, एक होता है यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस, ठीक है, एक होता है यूरिनरी रिटेंशन, यानी इसमें रिटेंट होता है, रुक जाता है, इन इनकॉन्टिनेंस यानी कंटिन्यू नहीं आ पाता, बूंद बूंद करके यूरिन पास आउट करता है, ठीक है। तो बात करते हैं ओल्ड एज के अंदर, इसके अंदर मसल वीकनेस है, मसल है ना पूरी वीक वीकनेस है, मसल पूरी काम नहीं करी, वीक है ना, injury in incontinence, urinary incontinence, sorry urinary incontinence में यूज लेते हैं इसका, बोल, इसको बोलते हैं condom catheter. अब एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि ओल्ड ओल्ड एज वाला पेशेंट है, ठीक है, मसल वीकनेस की कंडीशन होगी, उसमें कौन सा कंडीशन, कौन सा catheter यूज लेते हैं, तो ऑप्शन में अगर condom catheter है तो ऑप्शन वो ही सही रहेगा, ठीक है, सही जाएगा। तो ये है, देखो अगर इमेज की बात करें तो condom catheter इस टाइप का होता है, ठीक है, जैसे condom यूज लेते हैं ना, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड होता है, तो इसी प्रकार ये इसका नाम है, condom catheter होता है। इसको लेके यूरिन जो बच्चे होते हैं उनमें यूरिन का सैंपल लेते हैं, ओल्ड एज में जो इनकॉन्टिनेंस की कंडीशन क्रिएट होती है उसको प्रिवेंट करने के लिए ओल्ड एज में इसका यूज लेते हैं condom catheter का। अब बात करते हैं curve catheter का। Curve catheter का तो ये साइज तो ये रहती है curve catheter की, मतलब शेप इमेज तो ये रहती है curve catheter इस टाइप का होता है, ठीक है। Use in BPH patient, BPH का मतलब क्या होता है, बीपीएच का मतलब होता है बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रोफी, ठीक है। जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती है ना, प्रोस्टेट, उसकी हाइपरट्रोफी हो जाती है, यानी साइज में बढ़ जाती है, तो उस कंडीशन को अपन बोलते हैं बीपीएच, है ना। उसके अंदर है ना उसके पैस टेस्ट करते हैं, पैस प्री एनेस्थेटिक टेस्ट करते हैं, पैस टेस्ट करते हैं, और इसके अंदर बीपीएच के अंदर करते हैं। तो इसके अंदर जो curve catheter है ना, बीपीएच जो पेशेंट होता है ना, उसके अंदर curve catheter का यूज लेते हैं, curve catheter. बीपीएच पेशेंट आ गया, उसमें अपन catheter का यूज लेना, ये नहीं है कि फोली या condom ले सकते हैं, नहीं, इसके अंदर curve catheter ही यूज लेंगे जो इस इस साइज में या इस इस स्ट्रक्चर में आता है, ठीक है। बात करते हैं male cot catheter. Male cot catheter तो इसका यूज लेते हैं use in IVF. IVF का मतलब होता है in vitro fertilization. In vitro यानी विट्रो यानी बाहर की तरफ फर्टिल, बाहर फर्टिलाइजेशन करते हैं इन विट्रो, है ना, वूम की, ठीक है। या फिर रीनल ट्रांसप्लांट, किडनी का ट्रांसप्लांट कर रहे हो, रीनल ट्रांसप्लांट कर रहे हो, तो उस कंडीशन में अपन क्या है कि मेल कोट catheter का यूज लेते हैं। एक तो आईवीएफ जिन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, एक रीनल ट्रांसप्लांट, किडनी का ट्रांसप्लांट कर रहे हो, तो उस कंडीशन में अपन क्या है कि इस टाइप का catheter यूज लेते हैं जिसको बोलते हैं मेल कोट catheter, ठीक है। अब बात करते हैं पोजीशन, catheter डालते समय या Catheterization करते समय, Catheterization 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 करते समय कौन सी पोजीशन लेते हैं, स्थिति क्या रहती है पेशेंट की। बात करते हैं catheter की, तो during catheterization dorsal recumbent position देते हैं। अब एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि Catheterization करते समय मोस्ट इंपोर्टेंट पोजीशन कौन सी रहती है, तो पोजीशन की बात करते हैं उसके अंदर dorsal recumbent पोजीशन रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं normal length of female, normal length of female urethra, female की जो यूरेथ्रा होती है ना उसकी नॉर्मल लेंथ क्या रहती है, तो नॉर्मल लेंथ लेंथ रहती है, लंबाई रहती है वो होती है चार सेंटीमीटर की, यानी फोर सेंटीमीटर female urethra की लेंथ रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं इंसरेशन ऑफ catheter, यानी किस catheter को इंसर्ट कितना करते हैं female के अंदर, यूरेथ्रा के अंदर, तो वो होती है फाइव टू सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। फाइव से सेवन सेंटीमीटर तक अपन उसको इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब dorsal recumbent तो पोजीशन देते हैं। और बात करते हैं female में catheter की, यूरेथ्रा की, तो वो होता है चार सेंटीमीटर का, और इंसरेशन करते हैं पाँच से सात सेंटीमीटर तक इंसरेशन कर सकते हैं। अब बात करते हैं अब बात करते हैं fixation की। तो fixation की बात करें किस प्रकार फिक्स करते हैं, तो फर्स्ट जो female की बात करें तो इसके अंदर lateral aspect of thigh, male की सॉरी male की बात करें तो lateral aspect of thigh first priority के अंदर है। फर्स्ट प्रायोरिटी के अंदर जो Catheterization करते हैं तो इसमें fixation में कौन सी मतलब कहाँ इंसरेशन करते हैं, तो वो होते हैं lateral aspect of thigh, lateral aspect of thigh में। सेकंड है above thigh, यानी थाई के ऊपर, ये सेकंड प्रायोरिटी है। फर्स्ट प्रायोरिटी के अंदर बात करें तो lateral aspect of thigh में fixation करते हैं। अब बात करते हैं catheter insertion in female, महिला के अंदर किस प्रकार से catheter का इंसरेशन या fixation करते हैं, तो फर्स्ट है inner aspect of thigh, यानी थाई के inner aspect में फर्स्ट प्रायोरिटी। सेकंड है lateral aspect of thigh, second priority है, lateral aspect of thigh second है, inner aspect of thigh first priority है, और above thigh ये थर्ड प्रायोरिटी है। थर्ड प्रायोरिटी के अंदर अपन above thigh के अंदर इंसरेशन या fixation कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर मान लो किसी कंडीशन में जैसे below thigh करना हो तो ये कॉन्ट्राइंडिकेशन इस कंडीशन में अपन नहीं कर सकते। बिलो जो थाई होती है ना, थाई के बिलो नीचे, तो उस कंडीशन में अपन fixation नहीं करते हैं, never fixation catheter because risk of complication, complication ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो उस कंडीशन में अपन catheter है ना उसको थाई के बिलो ना, below thigh उसके अंदर कभी इंसरेशन या fixation fixation नहीं करना, ठीक है, क्योंकि कॉम्प्लिकेशन हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार है। Male की बात करें तो इसके अंदर जो 90 डिग्री पेनिस है ना उसको 90 डिग्री स्ट्रेट करके फिर फॉरवर्ड और उसमें ऐसे फिक्स करते हैं, ठीक है। तो अलग अलग प्रोसीजर वाइज मैंने बताया, ठीक है, ठीक है। तो एक बार रिव्यू देख लेते हैं। बात करते हैं catheter की, तो catheter एक ऐसा एक ट्यूब है जिसके अंदर ब्लैडर के द्वारा यूरिन को यूरिन को ड्रेनेज किया जाता है ड्रेन बैग में, uro bag में। और सेकंड जो है वो है पार्शियली एक होलो एक फ्लेक्सिबल पाइप होती है, ठीक है, फ्लेक्सिबल पाइप या ट्यूब होती है जिसके सहारे अपन यूरिन का ब्लड यूरिन को ना ब्लैडर से वो करते हैं, ड्रेन करते हैं इन टू uro bag के अंदर। किस प्रकार का catheter होता है, ये सेफ है catheter, ठीक है।
बात करते हैं किस प्रकार का, किससे बना होता है, तो फर्स्ट rubber, rubber का, plastic का और silicon का बना होता है। इस शेप में आता है, ये शेप दिखा रखी है, ये सिरिंज है, ताकि इससे जब Catheterization करते हैं उस टाइम सिरिंज को जो थ्री lumen वाला होता है या टू मिल टू lumen वाला होता है, तो एक lumen में क्या है कि डिस्टल वाटर को इंसर्ट कर, किया जाता है ताकि catheter का fixation रहे, catheter निकले ना। बात करते हैं यूजेज की, तो एम्प्टी ब्लैडर के लिए, प्रोवाइड कंफर्ट के लिए, therapeutic पर्पज है, डायग्नोस्टिक पर्पज के लिए, ठीक है। साइज की बात करें तो टेन टू ट्वेल्व फ्रेंच का child के अंदर, ट्वेल्व टू फोर्टीन फ्रेंच का female में, और सिक्सटीन टू एटीन फ्रेंच का इन male में, और एटीन टू ट्वेंटी फ्रेंच का hematuria condition या mucus in urine in blood condition में भी यूज लेते हैं। टाइप ऑफ catheter की बात करें तो foley catheter होता है, जिसके मोस्ट कॉमनली क्लिनिकल प्रैक्टिस में सब आम अपन देखते हैं ना हॉस्पिटलों में जो catheter लगा होता है पर्सन के, पेशेंट के, ठीक है, तो वो होता है foley catheter. कि मोस्ट कॉमनली अगर क्लिनिकल प्रैक्टिस की बात करें तो मोस्ट कॉमनली foley catheter ही यूज लेते हैं। इसमें फिर वन, वन, वन lumen, फिर टू lumen, थ्री वे lumen, lumen होता है अलग अलग। जैसे इसमें यहाँ पे वन lumen है, ठीक है, टू lumen है सॉरी। इसके बाद में देखो one way lumen, one lumen foley catheter short time के लिए यूज लेते हैं, rubber का बना होता है। टू वे catheter होता है, उसको अंदर लॉन्ग टाइम जैसे seven to twenty one days यानी सात से इक्कीस दिन यूज लेते हैं, made by rubber and silicon का। और silicon का बना होता है ना, वो ट्वेंटी वन डेज से ज़्यादा भी यूज ले सकते हैं। मोस्ट कॉमनली जो टू वे catheter होता है ना, वो आफ्टर सर्जरी की यूज ही लेता है, पोस्ट ऑपरेट के अंदर, पोस्ट ऑपरेट, ठीक है, ताकि पेशेंट मूवमेंट तो कर नहीं सकता, तो पेशेंट को किसी प्रकार की कम डिस्कम्फर्ट ना आ रही उसको बचाने के लिए अपन क्या catheter का यूज करते हैं, ठीक है। बात करते हैं lumen की, तो इसमें first lumen urine pass out, second distil water को, यानी ताकि वो catheter को fixation कर सके, और थर्ड है ना वो है यूरिनरी इरिगेशन या मेडिकेटेड ये यूज ले, यूज लेते हैं। बात करते हैं condom catheter का, जो मसल वीकनेस है ओल्ड एज वाले और बच्चों के अंदर यूरिन सैंपल में curve catheter का यूज लेते हैं। वो लेते हैं कि इसमें बीपीएच पेशेंट में benign prostate hypertrophy, prostate gland की हाइपरट्रोफी, साइज में बढ़, बढ़ चुका है प्रोस्टेट, फिर कंप्रेस करेगा तो उससे बचाने के लिए curve catheter का यूज लेते हैं, जिस पर ये साइज है इसके शेप है। मेल कोट का यूज लेते हैं आईवीएफ इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में, या रेनल का ट्रांसप्लांट, रेनल ट्रांसप्लांट कर रहे हो, किडनी का ट्रांसप्लांट कर रहे हो, उस कंडीशन में ये यूज लेंगे। पोजीशन की बात करते हैं, dorsal recumbent देते हैं। यूरेथ्रा, female यूरेथ्रा की कितना कितना होता है, तो चार सेंटीमीटर का यूरेथ्रा होता है, पाँच से सात सेंटीमीटर उसको इंसर्ट करते हैं। fixation की बात करें तो lateral aspect of thigh, फिर above thigh, और बात करते हैं female में जिसके अंदर फर्स्ट प्रायोरिटी के अंदर inner aspect, second above thigh, lateral aspect और थर्ड है above thigh. Below thigh कभी यूज नहीं लेते क्योंकि इसमें कॉम्प्लिकेशन होती है, ठीक है। तो ये आज का अपना लेक्चर था, लेक्चर था। अगर लेक्चर से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद दोस्तों।